हेलो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा की हमारा जो फराटा पंखा होता है चाहे वह दो पंखुडी का हो या फिर पंच पंखुडी का हो उसे हम काउन काउन से नमबर के तार से रिवाइंड कर सकते हैं देखिए दोस्तों यह एक फराटा पंखा का इस्टेटर है जो की 20 mm का है हो सकता है आपके फराटा पंखा का इस्टेटर 25 mm का हो किसी किसी फराटा पंखा में 20 mm का इस्टेटर होता है और किसी किसी फराटा पंखा में 25 mm का इस्टेटर होता है तो दोस्तों चाहे आपके फराटा पंखा का इस्टेटर 20 mm का हो चाहे 25 mm का हो चाहे वहाँ दो पंखुली का हो चाहे वहाँ पंखुली का हो आप उस फराटा पंखा को 26 नंबर से लेकर 33 नंबर तक के तार से रिवाइंड कर सकते हैं आप चाहें तो अपने फराटा पंखा को कॉपर के तार से रिवाइंड करें या फिर अल्यूमिनियम के तार से रिवाइंड करें यह आपकी मर्जी है दोस्तों कमपनी जो है हमेशा फराटा पंखा को 30 नमबर और 32 नमबर के तार से ही रिवाइंड करके देता है लेकिन अगर आपके पास 30 नमबर और 32 नमबर का तार नहो तो यह जरूरी नहीं है कि आप उसे 30 और 32 नमबर के तार से ही रिवाइंड करें आप उस पंखे को 26 नंबर से भी रिवाइंड कर सकते हैं 27 नंबर से भी रिवाइंड कर सकते हैं 29 नंबर से भी रिवाइंड कर सकते हैं और 31 नंबर से भी रिवाइंड कर सकते हैं और यदि आपके पास इन सभी नंबर का तार भी नहीं है तो आप अपने फ़राटा पंखा को 33 नमबर के तार से भी rewind कर सकते हैं लेकिन आपको उसके टारन को कम ज़्यादा करना पड़ेगा दोस्तों जैसे कि इसमें आप 32 नमबर तार से 230 टारन देते हैं तो आपको इसमें 33 नमबर तार से 240 टारन देना होगा और यदि आप इस पंखा को 31 नमबर तार से रिवाइंड करते हैं तो आपको इसमें 220 टरन देना होगा इसी तरह से आपको हर नमबर के अंतराल में 10-10 टरन कम ज़्यादा कर लेना है तार का नमबर यदि मोटा होता जाएगा तो उसमें 10-10 टरन कम होता जाएगा और यदि तार का नमबर पतला होता जाएगा तो उसमें 10-10 टरन बढ़ता जाएगा घबराईए मत दोस्तों आपके पंखे के इस पीड में कोई ज़्यादा फरक नहीं पड़ेगा वह आराम से अच्छे से चलेगा